हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक. आप सब कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर जो मेरा मेन डोर है, मेन डोर पे मैंने ये विंड चार्म्स लगा रखा है, जिसकी कंडीशन काफ़ी ख़राब हो गई है। तो आज इसको ही हम reuse करेंगे। अभी आपको शायद क्लियर नहीं दिख रहा होगा क्योंकि बाहर की भी रोशनी यूँ इस तरीके से सामने आ रही है ना, तो बिल्कुल भी मुझे खुद को भी नहीं दिखाई दे रहा था कि मैं क्या शूट कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए, इसकी कुछ हालत इस तरीके से हो गई है और नीचे के जो पोर्शन मोती वगैरह थे सारे टूट गए थे। कुछ पार्ट मैंने संभाल के रखे थे और कुछ पार्ट इसके खो गए हैं और डोरियाँ भी इतनी कच्ची हो गई है कि बिल्कुल बस इस तरीके से खींचते ही टूट रही थी। तो फिर सोचा इसको कुछ नया ही बना लेते हैं, क्यों ना इसको वापस से reuse किया जाए। तो यहाँ पे मैं बस सिर्फ इसका जो ऊपर वाला पार्ट और जो बेल है इनको मैं use करूँगी और इनको मैंने थोड़ा नया बनाने के लिए इसको मैंने कलर कर लिया है। तो आप अगर सेम कर रखना चाहो तो आप रख सकते हो, लेकिन अब जब सेम हमने use कर ही लिया तो फिर इसको कुछ नया ही क्यों ना बनाया जाए। तो मैंने इनको कलर कर लिया है और उसके बाद मैंने अपना पिटारा खोला है अपने बीड्स का, क्योंकि हम इनको use करेंगे। और यहाँ पर मैंने साथ में लिए ऊन, ताकि इसमें हम नीचे की तरफ थोड़ा टसल लगा के इसको थोड़ा अलग सा लुक दे दें। तो पहले इसमें टसल्स वगैरह नहीं लगे हुए थे, अब मैं इसको टसल्स लगाकर और कुछ बीड्स का use करते हुए इसको मैं नया लुक दे रही हूँ। तो इस तरीके से टसल्स बनाएंगे और यहाँ पर जो ऊपर की साइड वाला पोर्शन है इसको इस तरीके से राउंड राउंड करते हुए हम यहाँ पर नोट लगा के इसको अच्छे से टाई कर देंगे और बाकी जो भी एक्स्ट्रा थ्रेड होगा उसको हम कट कर देंगे। और नीचे के जो पोर्शन है इनको हम बराबर कट करके इसको अच्छे से इक्वल कर लेंगे। तो हमारी देखिए टसल्स बन के रेडी हो गई है। अब टसल्स को थोड़ा सा और अच्छा सा लुक देने के लिए मैंने यहाँ पर जहाँ पर अभी नोट लगाई थी वहीं पर मैं उसको छुपाने के लिए यहाँ पर जो गोटा पत्ती वाली लेस होती है उसका use कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से लेस को भी करके जितने मुझे पीस चाहिए उतने पीस मैंने रेडी कर लिए हैं। अब फिर से मैं गोटा पत्ती लेस ले रही हूँ। आप चाहो तो इसकी जगह थ्रेड ले सकते हो, लेकिन मैंने ऐसे ही ये ली है ताकि अगर कहीं का पार्ट अगर दिखाई दे तो थ्रेड बिल्कुल भी दिखाई ना दे और जो हम बीड्स use करेंगे वो इसके अंदर फिक्स हो जाए। तो नीचे के पार्ट से हमने इसमें इस तरीके से निकालते हुए जितने बीड्स आपको लेंथ चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप रेडी कर लीजिए। मैं यहाँ पर एक गोल्डन बीड्स और चार यहाँ पर ये वाइट बीड्स और फिर से एक गोल्डन बीड्स डालते हुए उसके बाद जो इसकी बेल थी उसको डालेंगे। तो उससे पहले मैं यहाँ पर एक नोट लगाऊंगी। अगर नोट नहीं लगाती हूँ तो ये जो बेल है हमारी बिल्कुल नीचे चली जाएगी और जो मोती है इसके अंदर। फिर उसके बाद फिर से मैंने वही पैटर्न रखा है, एक गोल्डन बीड और चार वो वाइट बीड्स। उसके बाद मेरे पास ये प्लास्टिक के मिरर हैं, इन प्लास्टिक के मिरर को मैं इस तरीके से अरेंज कर दूंगी इसके अंदर और हर मिरर के बीच में एक एक बीड्स डालूंगी, जिससे इसकी जो लाइन है वो काफ़ी अच्छी लगे। क्योंकि मैंने यहाँ पर गोल्डन और सिल्वर दोनों कॉम्बिनेशन दिया है, इसलिए मैंने यहाँ पर गोल्डन बीड्स का use किया है।
आप चाहो तो हमारे पास जो दूसरे मिरर होते हैं वो यूज़ कर सकते हो, लेकिन मेरे पास ये प्लास्टिक वाले मिरर पड़े थे तो मैं इसी का ही यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने इसकी लेयर सारी बना ली है। तो मैंने यहाँ पर इसको अरेंज करूँगी छोटा बड़ा बड़ा, तो वैसे ही इसमें उनकी लेंथ के अकॉर्डिंग मैंने इनको रेडी कर लिया है। इसमें ये छेद किए हुए हैं तो यहाँ पर इस तरीके से मैं सारे पीसेस को इस छेद में नीडल की हेल्प से निकाल लूँगी। अगर आपके पास छेद नहीं है या ऐसा घर पे ही आप दूसरा बनाना चाहते हो तो आप कोई भी cardboard लेके आप इसको इस तरीके से छेद कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरीके से इन छेद में से ये सारे पीसेस निकाल ली है और निकालने के बाद यहाँ पर नीचे का पोर्शन तो हमारा बिल्कुल सेट हो गया है। अब ऊपर के पोर्शन को मैंने यहाँ पर एक एक नोट लगाई है और नोट लगाने के बाद मैंने इनको लेस को ग्लू की हेल्प से पेस्ट कर दिया है, जिससे अच्छे से हमारा ये मजबूत बन जाए। और यहाँ पर ऊपर की तरफ मैंने मास्किंग टेप भी यूज़ की है ताकि और मजबूत बन जाए। मेरे अगर गेट में ये कहीं अगर ये अड़े तो फिर यहाँ पर क्या ये बिल्कुल भी टूटे ना, इसलिए मैंने इसको मजबूत बना दिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर इसको हैंग करने के लिए भी ये डोरी का यूज़ किया है और देखिए इस तरीके से इसको भी मैंने नोट लगाते हुए जो मेरे पास ये मोती थे मैंने ऊपर की तरफ लगा दिए, जिससे देखने में थोड़ा अच्छा लगे। तो देखिए हमारा यहाँ पर एक विंड चाइम बन के बिल्कुल रेडी है। तो आप भी इस तरीके से कोई भी अपने घर में झूमर के अकॉर्डिंग भी बनाना चाहो तो आप इसको बना सकते हो। मेरे पास ये बैल वाली थी, आप चाहो तो मार्केट से ले लीजिए, वरना आप कोई भी जो बोतल की लिड होती है आप उनका भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं आपको एक बार यही हैंग करके बता रही हूँ, क्योंकि वहाँ पर जो मेन गेट पे है मैं अपने हस्बैंड को बोलूँगी लगाने के लिए। तो यहाँ पर एक बार मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ। देखिए इसका जो फाइनल लुक है वो कुछ इस तरीके से आएगा। तो आप चाहो तो इसको reuse कर लो, वरना आप क्या कर सकते हो घर पे भी सेम पैटर्न का आप बना सकते हो। उसके बाद देखिए यहाँ पर मैं, मेरे बच्चे बाहर खेल रहे थे, उनको बाहर से पता नहीं ये कहाँ से ये मिल गई थी, पेड़ की छोटी छोटी बिल्कुल टहनियाँ थी, छोटी छोटी थी, तो मैंने उनसे ले ली कि इसका मैं कुछ ना कुछ बनाऊंगी। तो फिर मैं यहाँ पर इसको बनाना मैंने शुरू कर दिया है। तो सबसे पहले मैंने इसको इसके ऊपर ब्लैक कलर करके इसको ड्राई कर लिया है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए दही वाला कप लिया है, जिससे मैं इसको क्या करूँगी नीचे का इसका स्टैंड बना सकूँ। इसको कलर ड्राई करने के बाद अब नीचे की तरफ हम यहाँ पर थर्माकोल लगा रही हूँ ताकि मैं इसको जल्दी से यहाँ पर मुझे इसको होल्ड ना करना पड़े और मैं यहाँ पर ग्लू की हेल्प से इसको अच्छे से स्टिक कर दूँ। तो यहाँ पर ये अच्छे से स्टिक हो गया है। अब हमें और भी अच्छा इसको मजबूत बनाने के लिए मैंने यहाँ पर जो पीओपी होती है उसका मैंने पानी में डाल के इस तरीके से गोल बनाया है और इसको इसके अंदर डाल दिया है, जिससे ये इसके अंदर फिक्स हो गया है।
अब मेरे पास यहाँ पे इस पर लगाने के लिए कोई भी सामान नहीं था तो मैं सोच रही थी तो मेरी बेटी ने बोला इस पर पॉम ही लगा दो आप, आपके पास पॉम पड़े हैं। तो फिर उसके कहने से मैंने एक बार इसके ऊपर पॉम ही लगाए हैं, लेकिन मेरा मन था इस पर कुछ और रिक्रिएट करने का, कुछ मैं कुछ ऐसा और कुछ क्रिएट करूँ जिससे कुछ नया और भी अच्छा लगे। तो चलो एक बार उसके कहने से मैंने पॉम यूज़ कर लिए हैं। जब भी मैं दोबारा इसको रिक्रिएट करूँगी तो वापस से मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी कि मैंने इसके ऊपर क्या किया है। लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए मैंने इसको पॉम लगा के इसको डेकोरेट कर लिया है, क्योंकि मेरी बेटी का मन था इसको पॉम यूज़ करने का, तो फिर उसी को ही यूज़ करते हुए मैंने अच्छे से इसको डेकोरेट कर लिया है। चलते हैं कुछ नए organizer की तरफ। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये 6.5 6.5 के मैंने दो पीसेस लिए हैं और इसको मैं यहाँ पर फोर फोल्ड कर लूँगी। यहाँ पर फोर फोल्ड करने के बाद अब आपको क्या करना है, कॉर्नर से थ्री इंच पे निशान लगाने हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से मैं पूरे में कॉर्नर्स को लेते हुए दो या तीन निशान इस तरीके से लगा लेने हैं और इन निशान को मिलाते हुए इस तरीके से हमें एक सर्किल सा बना लेना है। उसके बाद भी मैंने इस पार्ट को कट किया है। कट करने के बाद देखिए दो सर्किल कट हो गए हैं। अब उसी के साइज़ की मैंने एक फॉर्म ली है। तो आपको फॉर्म को इस तरीके से फैब्रिक को ऊपर सीधा रखना है और पूरे फॉर्म को इसके ऊपर स्टिच कर देना है। ये मैंने फॉर्म वही लिया है जो हमारे सूट के या जो भी हम रेडीमेड कपड़े वगैरह आजकल लेके आते हैं तो उनके साथ ये फॉर्म आती है। जो भी एक्स्ट्रा फॉर्म है उसको हम कट करके इसको अच्छे से नीट एंड क्लीन कर लेंगे। इसको मैंने क्लीन कर लिया है कट करके, इसको बाद हम रख देंगे। उसके बाद मैंने दूसरा वाला राउंड लिया है और एक दूसरा कॉम्बिनेशन में इस तरीके का फैब्रिक लेते हुए मैंने इस तरीके से इसको यहाँ पर फोल्ड किया है। अब इसको हम इस तरीके से इसके किनारों पे लगा लेंगे। तो हम देखिए इस तरीके से स्क्वायर पीस को फोल्ड किया, फिर एक फोल्ड करके इस तरीके से ट्रायंगल शेप में हम इस तरीके से इसको बनाते हुए जितने भी पीसेस पूरा राउंड शेप है उस राउंड शेप में हम इसको अटैच कर लेंगे। तो मैं सारे पीसेस को पहले अटैच कर लेती हूँ। हमें ये जो भी अटैच है वो सिंपल प्लेन कपड़े पे करना है। फॉर्म वाले पार्ट पे मैंने नहीं किया है, वैसे आप करना चाहो उस पर भी कर सकते हो, लेकिन फॉर्म पे भी बार बार मशीन नहीं चलती अच्छे से, तो इसलिए मैंने प्लेन कपड़े पे ही अटैच किया है और जो भी एक्स्ट्रा पार्ट था उसको कट कर दिया है। अब जो फॉर्म वाला पार्ट है इसके ऊपर रखेंगे और जो हमने अभी सिलाई लगाई थी जस्ट उस सिलाई के ऊपर ही हम यहाँ पर एक सिलाई और लगा लेंगे। तो दोनों पोर्शन को एक दूसरे के ऊपर उल्टा रखेंगे, जैसे ही हम सीधा करेंगे ताकि दोनों पार्ट हमारे सीधा हो जाए। थोड़ा सा पार्ट खुला छोड़ते हुए मैं यहाँ पर इसको पूरे राउंड में इसको स्टिच कर लूँगी। स्टिच करने के बाद अब देखिए यहाँ पर इतना पार्ट हमारा खुला है और स्टिच करने के बाद छोटे छोटे बिल्कुल कट्स लगा लेंगे ताकि जो इसके हम इसको ओपन करेंगे तो इसके जो किनारे होंगे वो बिल्कुल अच्छे से फिनिश में राउंड शेप में हमारा खुल जाएगा।
तो अब इसको मैं यहाँ पर जो पोर्शन हमने खुला छोड़ा था, उस पोर्शन में से मैं क्या करूँगी, इसमें से इसको निकाल लूँगी। निकालने के बाद इसके जो हमने ट्रायंगल शेप बनाए, उसको खींचते हुए अच्छा से हम इसको सेट कर लेंगे। जो भी एक्स्ट्रा पार्ट खुला है, उस पार्ट को हम क्या करेंगे, अंदर की तरफ़ थोड़ा फोल्ड कर देंगे और फोल्ड करने के बाद पूरे राउंड शेप में इसको स्टिच कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से सेट कर लिया है। अब पूरे राउंड में हम इसको स्टिच कर देंगे ताकि इसकी जो फिनिशिंग है और जो हमने यहाँ पर ट्रायंगल वाले जो पीसेस लगाए हैं बिल्कुल अच्छे से फिट हो जाए। तो देखिए आपका यहाँ पर एक organizer बन के रेडी है। अब आप इसको टी कोस्टर की तरह use कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर इसको टी कोस्टर के लिए ही बनाया है। आप चाहो तो हॉटकेस में इसको रखने के लिए या किचन में भी इसको use कर सकते हो। उसके बाद देखिए मेरा ये बेटे का खिलौना है जो टूट गया, मतलब ड्रम था, तो ड्रम के जो ऊपर वाला पोर्शन था वो टूट गया था। तो मैंने यहाँ पर इस रिंग को use कर रही हूँ। इस रिंग को use करने के लिए मैंने यहाँ पर एक ही थ्रेड ली है और साथ साथ में कुछ यहाँ पर क्लोथ क्लिप ली है। तो इस क्लोथ क्लिप को हम इस तरीके से लॉक कर देंगे नॉट लगा के, जिससे ये खुले ना। और उसके बाद यहाँ पर इसके अंदर हम इस तरीके से इसको एडजस्ट कर देंगे। तो यहाँ पर थोड़ी सी हमें थ्रेड को कट कर लेना है और कट करने के बाद अब हमें इस तरीके से इसमें नॉट लगा देनी है। तो मैंने यहाँ पर इस तरीके से नॉट लगा दी है। अब वैसे ही हमें क्या करना है, पूरे राउंड में इस तरीके से इसको नॉट लगा देनी है। तो मैं सारे यहाँ पर इसके अंदर नॉट लगा दूँगी। नॉट लगाने के बाद अब दो जो यहाँ पर एक्स्ट्रा थी उसको मैं यहाँ पर एक साथ ही ले रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर मैं क्या इसको जो ऊपर की तरफ जो पोर्शन मैं हैंग करूँगी तो उसके लिए मैंने अलग से थ्रेड नहीं ली है। इसी जो क्लॉथ क्लिप की एक्स्ट्रा थ्रेड थी मैंने इसको ले लिया है। दो इस तरफ से मैंने लॉक कर दिया है और दो पोर्शन मैंने उस तरफ से लॉक करते हुए हैंग करने के लिए मैंने देखिए डोरी को इस तरीके से सेट कर लिया है। तो हमारा यहाँ पर देखिए एक organizer बन के रेडी है। अब कहीं भी सर्दियों में या बरसात के मौसम में आप इस तरीके से कपड़ों को अपने घर के अंदर ही इस तरीके से ड्राई कर सकते हो। इस तरीके से हैंग करके आप इसको कहीं भी ड्राई करने के लिए रख दे सकते हो। आपको यहाँ पर कहीं भी ऊपर जाने की या किसी भी डोरी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हैंग करने के लिए। ये organizer आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा। उसके बाद देखिए मैंने एक ये फैब्रिक लिया है जिसका मेजरमेंट 11 बाई 23 है। यहाँ पर एक पूरा मैंने इस तरीके से रेक्टेंगल पीस लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर दो पीस इसके लिए हैं जिनकी साइज़ देखिए आप मेजरमेंट 9 बाई 11 इंच की है। तो यहाँ पर मैंने इसके दो पीस लिए हैं। इन दोनों पीसेस को हमें यहाँ पर ऊपर की तरफ से इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद अब हमें यहाँ पर इसके ऊपर इस तरीके से रख देना है। तो देखिए दोनों पार्ट को मैंने यहाँ पर इस तरीके से रख दिया। स्टिचिंग वाला पार्ट हमें ऊपर रखना है और यहाँ पर इस तरीके से चारों तरफ से हम इसको स्टिच कर देंगे। तो यहाँ पर चारों तरफ से मतलब जो नीचे वाला पोर्शन लिया है वहाँ से चारों से हम इसको स्टिच करेंगे। और वैसा ही सेम मैंने एक लाइनिंग ली है, इस लाइनिंग को इसके ऊपर रखेंगे। और यहाँ पर आटा चावल वाला मैंने एक बैग लिया है, इतना पोर्शन छोड़ते हुए मैं इसको चारों तरफ से इसको स्टिच कर दूंगी।
मैंने यहाँ से इसको स्टिच कर दिया है और इतना पार्ट मैंने खुला छोड़ दिया है। कॉर्नर्स को हम कट कर लेंगे फिनिशिंग के लिए और उसके बाद जो पार्ट हमने खुला छोड़ा था उसको हमें वापस से इस तरीके से पलट लेना है। आपके पास अगर कोई फर्म बुकरम है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं इसको पलट के अच्छे से इसके कॉर्नर्स निकाल लूँगी ताकि बिल्कुल अच्छे से ये सेट हो जाए और हमारा एक organizer बन के रेडी हो जाए। अब जो भी ये एक्स्ट्रा वाले पार्ट हैं और जो इसके कॉर्नर्स हैं, मैं सीजर की हेल्प से इसको धीरे धीरे निकाल लेना है और जो एक्स्ट्रा पार्ट था उसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए यहाँ पर हम इसको स्टिच करेंगे। और स्टिच करेंगे तो पूरा हमें यहाँ पर जो ये हमने फैब्रिक लिया है इसको यहाँ पर पूरे चारों कॉर्नर से स्टिच करते हुए इसको अच्छे से फिनिशिंग दे देंगे। अब हमारा एक organizer बनके बिल्कुल रेडी है। अब हमने एक ये हैंगर लिया है और हैंगर में इसको इस तरीके से डाल देना है। डालने के बाद देखिए आप अब इसको organizer को किस तरीके से यूज़ ले सकते हो। मैं यहाँ पर जो छोटे छोटे मेरे क्लच होते हैं उन क्लच को डालने के लिए यूज़ ले रही हूँ, जिससे मेरे जो क्लच है बिल्कुल भी मिट्टी वगैरह से ख़राब ना हो। और आपको जहाँ इसको हैंग करना चाहो वहाँ आप इसको हैंग करके यूज़ कर सकते हो। तो अगर आपको मेरे आइडिया अच्छे लगे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।